गाईज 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 यह है वो लूट जिसके बारे में मैं कल आप लोगों से डिसकर्स कर रहा था जाँ गाईज आज हम बात करने वाले हैं सेंट बरनार्ड के बारे में जोग एक्टम फ्री है अडॉप्शन के लिए end starting से लेकर end तक मां आप लोग को बहुत सारी important बाते बताने वाला हूँ जो आप लोग लिए जानना बहुत ही जरूरी है तो आप में से जो लोग इस dog को adopt नहीं करना चाहते फो लोग इस वीडियो को skip कर सकते हैं बट आप में से जो भी interested हैं इस dog को adopt करने के लिए तो प्रीज आप लोग पिल्कुल भी वीडियो को skip मत करना और दोस्तों सिर्फ इतना ही नहीं कल आप लोग लिए एक और जबरदस्त quality का dog लेकर आ रहा हूँ और वो भी एकदम free adoption के लिए तो दोस्तों इस चैनल पर आप लोग को इतने सारे free adoption के dogs मिलेंगे कि आप लोग सोच भी नहीं सकते तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का एकन को ओल पर जरूर कर लें ताकि आप लोग को मेरी सभी वीडियोस मिलती रहें सो गईस ये सेंट बरनाड अच्छी quality का होने के साथ साथ काफी heavy भी है और ओनर का जो इसको adopt कराने का reason है वो भी माँ आप लोग को बता देता हूँ सो गईस आप लोग तो चैनते ही होंगे कि सेंट बरनाड को एक काफ़े अच्छा family dog माना जाता है और ये dog भी अपनी family के लिए बहुती fun loving and friendly है बट अगर आपके घर में ओलरी कोई dog या कोई और animals है तो आप लोग इस dog को बिल्कुल भी adopt ना करें विकोस ओनर ने मुझे बताया कि दूसरे dogs और animals के लिए पहुती खतरनाख है वैसे ओनर ने सेंट बनाड को पहले भी free में ही adopt किया था बट अब उनर के पास दो dogs और हैं जिनके उपर ये attack कर देता है और इसी वज़े से उनर भी इसको free में दे रहा है adoption के लिए बट साथ में उनर ने ये भी mention किया है कि humans के लिए ये बिल्कुल भी aggressive नहीं है बट फिर भी guys अगर आप लोग इसे afford कर सको इसे handle कर सको तो ही आप लोग इसे adopt करें otherwise आप लोग ये सोच कर इस dog को बिल्कुल भी adopt ना करें कि free में मिल रहा है चलो हम इसे ले ले लेते हैं जोकि सेंट बरनाड एक last size की dog पीड है जिनकी diet भी काफी ज़्यादा होती है और साथ में एक बात का ध्यान भी ज़रूर रखें अगर आप लोग छोटे apartments में रहते हैं तो सेंट बरनाड को आप लोग बिल्कुल भी purchase या adopt ना करें क्योंकि इने रहने के लिए अच्छे खासे space की जुरूरत होती है तो अगर आप लोग के पास space है तो आप लोग dog owner से contact करके इसे adopt कर सकते हैं तो owner से contact आप लोग कैसे कर सकते हैं वो भी मैं आप लोग को बता देता हूँ तो owner के mobile के जो starting के 5 digits है वो आप लोग को वीडियो में मिलेंगे 1 by 1 करके और बाकी के 5 description में और description में owner contact number आप लोग को तब ही तक देखेगा जब तक ये dog available है अड़ोप्ट होने के बाद owner contact number मैं description से remove कर दूँगा ताकि उन्हें बाद में कोई प्रेशान ना करें तो दोस्तों अगर इस सेंट बनाड़ की age के बारे में बात करें तो ये एक male dog है और 2 years का हो चुका है और फ्रेंस वीडियो के लास्ट में आप लोग को owner के एक voice clip भी मिलेगी तो प्लीज उस clip को एक बार चरूर सुनें और फ्रेंस अगर location के बारे में बात करें तो इस dog की जो location है वो है आगरा उतर परदेश से और प्लीज प्लीज डिलिवरी के लिए आप लोग बिल्कुल भी contact ना करें क्योंकि इस dog पर आप लोग को delivery बिल्कुल भी नहीं मिल पाएगी अगर आप लोग के लिए possible है डिरेक्ट वीजिट करके इसे adopt करना तो ये आप लोग dog owner से contact करें तो चलिए अब मैं आप लोग को owner के वो voice clip भी सुना देता हूँ जिसमें आप लोग को पूरी information मिल जाएगी इस dog के बारे में अरे सर जी हमारा सेंट वटनार dog है हम इसको free adoption के लिए आपके channel पे डलवाना चाहते हैं और इसका reason ये है हमारे गर में और भी दो डॉग हैं और ये डॉग पे बहुत जादा अटेक करता है डॉग को खतम कर देता है बिल्कुल ही ये डॉग को मार देता है मतलब लटाई में बहुत जाता है वह है ऐसे family member किसी से भी कुछ नहीं कहेगा लेगन कोई और इसको दू नहीं से free लेकर आयते हैं इसलिए हम free adoption के लिए दे रहे हैं इसकी के सब्सक्राइब